हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे जेबरा केक। देखिए, ये आपके सामने यम्मी यम्मी सा जेबरा केक दिख रहा है ना? तो चलिए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहला काम हम केक टिन को तैयार करेंगे। तो देखिए, हमने अपना केक टिन रख लिया है। अब हम इसमें वन टीस्पून के करीब तेल डाल देंगे। ये रिफाइंड ऑयल है, आप चाहें तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ब्रश से हम इस पर लगा देंगे। अगर ब्रश है तो ब्रश से लगा लीजिए, नहीं है तो आप स्पून से भी लगा सकते हैं। चारों तरफ़ इसी तरीके से इसको टिन को ग्रीस कर दीजिए अच्छी तरीके से। देखिए, हमारा टिन जो है अच्छी तरीके से ग्रीस हो गया है। अब हम क्या करेंगे, बटर पेपर को कट करेंगे। सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है फ्रेंड्स बटर पेपर को कट करना। तो मैं आज आपको इस वीडियो में थोड़ी सी वीडियो लंबी ज़रूर हो जाएगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेगी आपके लिए, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। एक बार आप इस वीडियो को पूरा वॉच कर लेंगे ना तो आपको दोबारा कभी भी केक बनाने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो देखिए, इस तरीके से टिन रख दीजिए आप। हम बटर पेपर को कट करेंगे तो इस तरीके से मैं आपको निशान लगा के दिखाती हूँ। देखिए, पेंसिल से मैंने इसके चारों तरफ़ निशान लगा दिया है। आपको मैं दिखाती हूँ पास से अभी। वीडियो को फुल वॉच करिएगा, तभी आप समझ पाएँगे पूरी तरीके से। और केक में जो भी दिक्कतें आती हैं वो आपको कभी नहीं आएँगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और किया है तो thank you so much. देखिए, मैंने आपको निशान दिखाया ना। अब हम क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा पेपर है उसको कट करके अलग कर देंगे। देखिए, हमने अलग कर दिया है। ये बटर पेपर में थोड़ा सा ऑयल लग गया है, कोई दिक्कत नहीं है इससे, क्योंकि हमें इसके ऊपर भी ऑयल लगाना ही है। तो इस तरीके से हम बटर पेपर को फोल्ड कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से जब आप फोल्ड करेंगे ना तो नीचे की लाइन और ऊपर की लाइन आपको बिल्कुल सेम दिखेगी। बिल्कुल बराबर से फोल्ड करिएगा।
सबसे बड़ी दिक्कत होती है फ्रेंड्स बटर पेपर को कट करने में। कभी छोटा, कभी बड़ा कट हो जाता है, लेकिन मेरे मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको कभी भी ये दिक्कत नहीं आने वाली है। देखिए, इस तरीके से जैसे हम कोन बनाते हैं तो फोल्ड करते हैं ना, देखिए, इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए। अब आप नीचे की लाइनिंग और ऊपर की लाइनिंग को सेम जगह पे पाएँगे, बिल्कुल बराबर। आपको मैं थोड़ा पास से दिखा रही हूँ, पेंसिल इसलिए हल्का सा आपको कम दिख रहा होगा। अब हम क्या करेंगे, जो लाइनिंग है ना, उससे हल्का सा बढ़ा के काट लेंगे। बहुत ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ, थोड़ा सा बढ़ा के कट करेंगे। इससे क्या होगा ना कि केक टिन के साइड साइड में हल्का हल्का सा ऊपर रहेगा तो हमारे केक का जो है कोना बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। नहीं तो क्या दिक्कत आती ना फ्रेंड्स कि कोना हमारा जो है वो टूट जाता है। चलिए इसको एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। देखिए, बिल्कुल परफेक्ट कट गया ना फ्रेंड्स, कोई भी दिक्कत नहीं आई। अब हम ग्रीस किए हुए केक टिन को लेंगे और इसमें ये बटर पेपर डाल देंगे। देखिए, मैंने इसको थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा के काटा था ना, इसलिए हल्का हल्का सा कोनों में जरा जरा सा बड़ा दिखेगा आपको ये। जैसा कि मैंने बताया ना कि साइड से हमारे केक जो है वो टूट जाते हैं। जब आप हल्का सा इस तरीके से बड़ा रखेंगे ना तो आपका केक जो है वो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। देखिए, बिल्कुल परफेक्ट टिन हमारा तैयार हो गया है। अब हम ब्रश की सहायता से इस बटर पेपर पे भी ऑयल लगा देंगे। देखिए, इसको भी हमने ग्रीस कर दिया है अब। हमारा टिन जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो केक के लिए सबसे पहला प्रोसेस यही होता है, इसको ज़रूर करके अच्छी तरीके से रखिए। अगर आपका टिन परफेक्टली नहीं तैयार हुआ है तो आपका केक बिल्कुल भी परफेक्ट बन के तैयार नहीं होगा। आपका केक जो है वो टिन से बाहर नहीं आएगा और आपका केक ख़राब हो जाएगा। तो टिन हमारा हो गया है तैयार। अब हमने ले लिया है एक बड़ा पतीला। कोई भी बड़ा बर्तन आप ले लीजिए, आपके पास जो हो, उसमें मैं ये आधा कप ऑयल डाल रही हूँ। ये रिफाइंड ऑयल है, आप चाहें तो इसकी जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं ये आधा कप पिसी हुई शुगर है, इसको मैं बाहर से नहीं लाई हूँ, हमारे घर में जो चीनी होती ना उसको मैंने मिक्सी में डाल के पीस लिया है। और इस तरीके से इसको हम अच्छी तरीके से मिला देंगे। दो तीन मिनट इसको जब हम मिलाएँगे ना तो काफ़ी फ्लफ़ी हो जाएगा, काफ़ी लाइट सा दिखने लगेगा आपको ये। तो उस स्टेज तक इसको मिलाना है।
देखिए, ये हमारा काफ़ी लाइट सा हो गया है। अब हम इसके ऊपर क्या करेंगे, एक इस तरीके का स्टेनर रखेंगे। आपके पास नहीं है तो जो घर में जिससे हम आटा को छानते हैं ना, वो वाली छन्नी ले लीजिए, उससे आप छान लीजिए। ये मैं एक कप मैदा डाल रही हूँ। केक बनाने के लिए मेथड को फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो कभी भी आपका केक जो है वो परफेक्ट नहीं उतर के आएगा। और मैं ये हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा डाली हूँ इसमें और एक चौथाई टीस्पून जो है बेकिंग पाउडर। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से छान लेंगे। ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इससे क्या होता है ना कि एक तो कुछ भी अगर गंदगी होगी मैदे में तो वो बाहर हो जाएगी। दूसरा क्या होगा कि इसमें नीचे जो है वो एयर्स आ जाएगी, जिससे हमारा केक जो है वो काफ़ी फ्लफ़ी बनेगा। तो ये करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको मिक्स कर लेंगे। और इसको मिक्स करने के बाद ये मैंने एक कप दूध ले लिया है। दूध को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, नहीं तो आपका ये बैटर जो है ये तो पतला हो जाएगा और केक बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। हमें जेबरा केक बनाना इसलिए बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहना है, बहुत ही सावधानी से करना पड़ेगा काम आपको। तो दूध को थोड़ा थोड़ा सा मिलाएँ, दूध बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ठंडा या गर्म दूध बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा मिला के चलाते रहेंगे। थोड़ा सा और मिला लेते हैं, थोड़ा हमें थिक लग रहा है। देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट बन गया है। अब हम इसको क्या करेंगे ना कि दो बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि जेबरा बनाने, केक बनाने के लिए हमें ना इसको कलरफुल बनाना पड़ेगा ना, तो हमने इसको दो जगह पे अलग-अलग बिल्कुल बराबर मात्रा में ले लिया है। देखिए बिल्कुल बराबर होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, एक में ये कोको पाउडर यूज करेंगे। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप कॉफ़ी पाउडर भी यूज कर सकते हैं। कॉफ़ी तो हर घर में होती है, तो आप इसको मैं टू टीस्पून यूज कर रही हूँ। आप इसकी जगह पे कॉफ़ी पाउडर इतनी ही मात्रा में यूज कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालने की ज़रूरत है, नहीं तो क्या होगा ना स्वाद जो है तो बिगड़ जाता है।
देखिए, हमने डाल दिया है। अब हम इसमें टू टीस्पून के करीब दूध डाल देंगे ऊपर से और इसको मिला लेंगे। दूध डालने से क्या होगा ना फ्रेंड्स कि ये बिल्कुल इक्वल मात्रा में हो जाएगा। देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। आपको देखने में ही पता चल रहा होगा ना कि कितना चिकना सा बना है ये। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। और इस वाइट वाले पार्ट में हम वनीला एसेंस ऐड करेंगे। अगर आपके पास है तो आप ऐड कर दीजिएगा, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बगैर भी केक काफ़ी अच्छा बनेगा आपका। तो आप इसकी चार से छः बूंदें इसमें ऐड कर दीजिए। ये सिर्फ़ खुशबू के लिए होता है, स्वाद से इसका कोई मतलब नहीं होता है फ्रेंड्स। तो अगर आपके पास है तो आप ऐड करिएगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। एक स्पून ले लीजिए और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम इस तरीके का सेम दो स्पून ले लेंगे, बिल्कुल सेम होना चाहिए, अलग अलग नहीं लेना है। और दोनों में एक एक डाल देंगे। देखिए, अब हम अपने केक टिन को लेंगे और केक को बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए, एक चम्मच भर के हम इस बैटर को डाल रहे हैं और बीच में डाल के हल्का हल्का इस तरीके से फैला दीजिए। अब इसको हल्का हल्का सा टैप कर देंगे। टैप करने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरीके से फैल जाएगा। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, जो दूसरा भाग है हमारा कोको पाउडर वाला, इसके ऊपर उसको डालेंगे। इसको भी उतना ही लेंगे, वन टीस्पून। बराबर मात्रा जो है बिल्कुल बराबर रखिएगा, कम या ज़्यादा बिल्कुल मत कीजिएगा। इसको भी उसी तरीके से डाल के हल्का हल्का सा फैला देंगे और टिन को जो है टैप करेंगे। देखिए, इस तरीके से टैप करते हुए जब हम आगे बढ़ेंगे ना तो इसमें एक अच्छी सी लाइनिंग बननी स्टार्ट हो जाएगी। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, वीडियो थोड़ा सा बड़ा लग रहा होगा आप लोगों को, लेकिन अगर एक बार आप इसको ध्यान से देख लेंगे ना तो आपको जेबरा केक बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, कभी भी दिक्कत नहीं आने वाली है। इसलिए मैं आपको बहुत ही धीरे धीरे बहुत ही अच्छी तरीके से बता रही हूँ।
देखिए, हमारे इसमें एक अच्छी सी लाइनिंग आना स्टार्ट हो गया है और इसी प्रोसेस को हम बार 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 करते रहेंगे। हमारे पास जितना बैटर है, हम सारे बैटर से इसी प्रोसेस को दोहराते रहेंगे। देखिए, ऑलरेडी हमारा केक जो है वो बन गया है। अब लास्ट में जो बचा है उससे मैं थोड़ा सा ये वाइट भाग रख दूँगी और ज़रा सा ये और बचा है अभी हमारे पास। तो ये चिपक गया है फ्रेंड्स, इसलिए हमें अलग से दूसरा एक स्पून यूज़ करना पड़ रहा है। देखिए, इस तरीके से डाल दीजिए। बिल्कुल जितना बैटर हमारे पास हो उसको हम थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके, लास्ट में क्या होता है ना, स्टार्टिंग में तो भर के स्पून डालना पड़ेगा, लेकिन लास्ट में आपको कम कम मात्रा में डालना पड़ेगा। और हल्का हल्का डाल के इस तरीके से टैप करते रहिए। वाह, कितना परफेक्ट दिख रहा है ना फ्रेंड्स। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल अच्छी सी लाइनिंग आई है ना। अब हम इस तरीके से कोई एक टूथपिक ले लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जो अगरबत्ती के पीछे का भाग होता है ना, अगरबत्ती के पीछे की लकड़ी होती है, वो आप लेके अच्छी तरीके से धुल के आप यूज कर लीजिए। देखिए, इस तरीके से अच्छे से एक लाइनिंग बनाएँगे और इस टूथपिक को अच्छी तरीके से पोंछ लेंगे। जितनी बार हम इसको यूज करेंगे उतनी बार इसको पोंछना पड़ेगा। देखिए, इस तरीके से साफ करते हुए थोड़ा आराम से काम करना है फ्रेंड्स, इसलिए देखिए चार लाइनिंग हमने बना दी है। अभी हम इसमें और जगह दिख रही है, इसलिए इसके बीच बीच में एक लाइनिंग और बना रहे हैं हम। ये लाइनिंग आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना बनाना है, कम या ज़्यादा, वो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। देखिए बीच बीच में, और ध्यान रखिएगा बाहर से अंदर की तरफ लाना है। वाओ, बिल्कुल परफेक्ट बना है ना फ्रेंड्स। आपको मैं थोड़ा पास से दिखा देती हूँ अभी। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना फ्रेंड्स। अब हम इसको बेक करने के लिए गैस पे एक पतीला रख दिए हैं। ये 10 मिनट के लिए फ्री हीट करने के लिए हमने रख दिया था। कोई भी पतीला या कुकर आप किसी भी चीज़ में बना सकते हैं। और उसके अंदर एक स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड है तो स्टैंड रख दीजिए, नहीं तो कोई भी कटोरी, कटोरा, प्लेट कुछ भी रख सकते हैं। और उसके बाद हम इस टिन को इसके अंदर में रख देंगे। बहुत ही सावधानी से काम करिएगा क्योंकि इस टाइम पे ये पतीला जो है वो बहुत गर्म है।
अब हम इसको ढक देंगे। आँच को बिल्कुल मीडियम रखिएगा, नहीं तो ये लाइनिंग जो है वो बिल्कुल भी क्लियर नहीं आएगी। 40 से 45 मिनट के लिए हमने इसको ढक दिया था। देखिए 45 मिनट हो चुका है। अब हम केक को खोल के देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। वाओ, बिल्कुल परफेक्ट आया है ना फ्रेंड्स। इस तरीके से टूथपिक जो है धुल के साफ कर लीजिएगा। उसके बाद इसके बीच में डाल के हम चेक करेंगे। एक दो जगह और चेक कर लेते हैं। अगर केक हमारा नहीं पका होगा तो इसके अंदर में बैटर लग के बाहर आएगा, लेकिन बिल्कुल क्लीन आया है, इसका मतलब केक हमारा बेक हो चुका है। अब हम इसको बाहर कर लेंगे। देखिए हमने केक को पतीले से बाहर कर लिया है। अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तुरंत हम केक को बाहर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो क्या होगा कि हमारा केक जो है वो टूट जाएगा। तो ठंडे होने का इंतज़ार ज़रूर करें। देखिए 15 मिनट हो गया है। अब हम केक टिन को खोलेंगे। अगर आपके पास इस तरीके का टिन है तो बहुत ही ईजी है केक को बाहर करना, और नहीं है तो देखिए इस तरीके से आप नाइफ लगा के साइड को छुड़ा दीजिए। वैसे केक पकने के बाद साइड अपने आप छोड़ देता है, लेकिन फिर भी अगर कहीं से थोड़ा बहुत लगा है तो आप इस तरीके से नाइफ डाल के एक बार अच्छी तरीके से घुमा दीजिए साइड में। मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से। देखिए अब हम केक टिन को पूरी तरीके से खोल देंगे। मैं आपको यहाँ से दिखाती हूँ थोड़ा सा। देखिए टिन हमारा बाहर आ गया है, बस नीचे की प्लेट अभी इसके नीचे है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हमने बटर पेपर लगाया था, तो इसे हम बहुत ही ईजिली उठा पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है हमको। मैं आपको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। आप देखिए कितना परफेक्ट बन के आया है ना, कितनी अच्छी सी क्लियर लाइनिंग बनी है। तो आप भी मेरे मेथड को अगर फॉलो करके बनाएंगे ना तो आपका केक भी बिल्कुल इसी तरीके से बनेगा। आपको लोगों की शिकायत रहती है कि ना कि जेबरा केक नहीं बनता है, तो एक बार मेरे मेथड को फॉलो करके देखिए। देखिए किस तरीके से ईजिली ये केक उठ गया है प्लेट से। प्लेट को कर देते हैं बाहर, और अब हम एक प्लेट पे इसको रख देंगे और बटर पेपर को इस तरीके से हल्के हाथों से निकाल देंगे।
हल्के हाथों से ही निकालिएगा, नहीं तो क्या होगा ना कि केक टूट जाएगा। केक बनाना बहुत ही इजी है, बस थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा आपको। देखिए इस तरीके से हाथ को लगाते हुए आप बटर पेपर को बाहर कर लीजिए। देखिए पूरी तरीके से बटर पेपर बाहर आ गया ना। अब इसको कर देते हैं साइड में और इस केक को पलट लेंगे। तो एक दूसरी प्लेट लगा लीजिए ऊपर और इस तरीके से पलट दीजिए। वाह, कितना परफेक्ट बना है ना फ्रेंड्स, कितना स्पॉन्जी बना है। सिर्फ एक कप मैदे में इतना बड़ा सा, इतना अच्छा सा केक बन के रेडी हो गया है। तो आज से बाहर से केक लेना बिल्कुल बंद। जब भी मन हो केक खाने का या बच्चे जब भी ऑर्डर करें तो आप फटाफट से मेरे मेथड को फॉलो करिए और केक को बना दीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस।